Hello everyone, welcome on my YouTube channel. अगर आप ए से लेकर जेड तक सभी stock की डिटेल एनालिसिस पर वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में हम digicontent कंपनी की डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं, तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस कंपनी की शेयर प्राइस उन्नीस रुपये नब्बे पैसा है और एक दिन में बीस परसेंट की तेज़ी हमें देखने को मिली है। पिछले पाँच दिन में ऑलमोस्ट उन्नीस परसेंट से बीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए। एक महीनों में अट्ठाईस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, छः महीनों में छब्बीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, एक साल में सत्तर परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पाँच सालों में सैंतीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न और मैक्सिमम रिटर्न्स की बात करें तो ऑलमोस्ट सैंतीस से अड़तीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए। यानी कंपनी का stock का चार्ट अप ट्रेंड में हमें देखने को मिल रहा है। तो क्या इस कंपनी के शेयर को हमें खरीदना चाहिए या अवॉइड करना चाहिए? तो जैसा कि हम कंपनी के बिजनेस एंड फंडामेंटल्स की बात करें तो ये जो कंपनी है sourcing service and is engage into the news, information, entertainment and contents of the general interest through various digital, electronic media, management and advertising, time and space sector में काम कर रही है। मार्केट कैपिटलाइजेशन 117 करोड़ का है। stock का लो दस रुपये, stock का ही चौबीस रुपये। पी की बात करें 7.94 है, बुक वैल्यू 0.96 है, डिविडेंड यील्ड जीरो जीरो है, कंपनी कोई भी डिविडेंड नहीं दे रही है। आर ओ सी सिक्सटी परसेंट है, फेस वैल्यू दो रुपये की है, प्रमोटर होल्डिंग 64% की है। और डेप्ट टू इक्विटी की बात करें तो 12.2 है, यानी अड़सठ करोड़ का डेप्ट हमें देखने को मिला है। यहाँ बात करें कंपनी के quarter on quarter basis result की, तो आप यहाँ देख सकते हो कंपनी का काफ़ी टाइम से लॉस देखने को मिला था। अभी कंपनी को यहाँ पे साढ़े छः करोड़ का लॉस हुआ है, जो कि पिछले क्वार्टर में 1.77 करोड़ का प्रॉफिट था। यानी कंपनी को कंटिन्यूस प्रॉफिट होने के बाद कंटिन्यूस अभी लॉस देखने को मिला है। ईयर ऑन ईयर बेसिस की बात करें तो year on year basis continue loss हमें देखने को मिला था। अभी यहाँ पे जो कंपनी का प्रॉफिट है 21 करोड़ से घटकर 15 करोड़ देखने को मिला है। बैलेंस शीट में कंपनी के रिजल्ट्स नेगेटिव देखने को मिले और कंपनी का जो डेप्ट है वो काफ़ी बढ़ते हुए देखने को मिला, जो कि कंपनीज के लिए काफ़ी ज़्यादा रिस्की होता है। यहाँ बात करें कंपनी के प्रमोटर होल्डिंग की, तो कंपनी के प्रमोटर्स के पास 64% के स्टेक्स है। एफ आई एस अपना पूरा पैसा ऑलमोस्ट निकाल चुके हैं, डी I S भी ऑलमोस्ट अपना पैसा निकाल चुके हैं। यहाँ पे डी I S के पास बहुत कम स्टेक्स है, 0.05% के। पब्लिक होल्डिंग 34% की है और अदर होल्डिंग 2.28% की है। यानी ऑल ओवर इस कंपनी के जो फंडामेंटल्स है काफ़ी वीक हमें देखने को मिल रहे हैं। अगर आप ऐसी कंपनी में इन्वेस्टमेंट करते हो जिस कंपनी के फंडामेंटल वीक है तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा रिस्की ये हो सकता है। तो क्या आपके पोर्टफोलियो में इस कंपनी के शेयर है, नीचे comment करके बताइए। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब शेयर कीजिए। Thank you.